बहुत नाम पतल कि सबसे बेस्ट लोयर्ज में हैं इंडिया में और उन्होंने अग्री किया है कि हमारे जो 10,330 के जो अफेक्टेड टीचर्ज हैं उनकी लिए वो केस वाइट करेंगे यह बहुत बड़ा चीज है मैंने कमिट्मेंट दिया था अपने लोगों को कि लोयर का इनका उपर आने जाने का खर्चा मैं देखूंगा और मैं अपने पोगिर से कर रहा हूं इससे ADC का एक रुपया नहीं है मैंने अपने तरफ से यह किया है क्योंकि मैं चाहता हूं कि हमारे जो तीप्रासाज है जो तृप्रा के लोग है आम जनता है उनको फाइदा हो और जो कश्ट हमारे 10,330 से उनको हुआ है बहुत लोगों ने सुसाइट किया है बहुत लोगों का नौकी चला गया बहुत लोग मर चुके हैं मैं चाहता हूं कि उनको इनसाफ मिले कपिल सिब्बल जी जो हिंदुस्तान के टॉप 3-4 लोयर्स में है उन्होंने हमारा केस वाइ यह जो केस है इस से हमें रिलीफ मिलेगा मैंने कमिटमेंट दिया था और यह कमिटमेंट का जो मेरा ड्यूटी है मेरा करतावी है वह पूरा कर रहा हूं मैं फिर से बोलना चाहता हूं आप CPM में हो, Congress में हो, IPFT में हो, मौथा में हो, त्रिनमूल में हो, BGP में हो, कहीं में भी हो मुझसे कुछ लेना देना नहीं है मैंने अपना एक ड्यूटी मैंने प्रॉमिस किया था दायत दे लिया था मैं उसको पूरा कर रहा हूँ ये एक अच्छा चीज है और मैं आपको ये खुश खबरी देने के लिए मैंने आपको आज ये फेस्बुक लाइब में मैं सब से एक ही बात कहना चाहता हूँ जो जनजाती मुर्चा है वो भी तीप्रासा है जो तीप्रा मौथा है वो भी तीप्रासा है भाई भाई को मानने से नुकसान तीप्रासा का होता है कोई पार्टी का पार्टी का कोई मतलब नहीं रहता है शायद बहुत लोग पार्टी को ज कि बाहर के लोग कि उस्ते हैं फिर से यह कल्चर को खतम कीजिए यह नहीं किसी को मारना पीतना पथर खेकना कही में ऑंपी में देखा कि कि Hai किसी ने कहा कि महारा जाजा करेत होना चाही मेरे दुख लगता है लेकिन ये भी जानता हूं कि चाबी लगाने वाला तीपरासा नहीं है, बाहर का कोई और है, तीपरासा सिर्फ ये करता है, लेकिन चाबी लगाने वाला तीपरासा नहीं है, मुझे बहुत दुख लगता है, लेकिन अब ये भाषा जो आजकल यूज किया गया, जो अमरपूर में थूका गया मेरे उप किया गया इससे अगर आपको लगता है कि बुबाग्रा मरेगा और तीप्राशा का भला होगा तो सबसे पहले मुझे कुली मारिए मेरे मनने से अगर तीप्राशा को कुछ मिल सकता है तो मैं सबसे पहले मरने के लिए तैयार हूँ एक लिस्ट मुझे मेरा मृत्यू तो आपके भलाय के लिए आएगा ये बात आप समझ लीजे रहा बात की अभी थोड़ देर के बाद EDC भी शायद प्रेस कॉन्फरेंस करेगा अगर तला में लेकिन दो तील आरोब लगाया गया था मुझे दया आता है मुझे बहुत दुख लगता है लेकिन दया भी आता है क्योंकि जिन्होंने ये जो चित्थी ये रिप्रेजेंटेशन किया है प्रेस कॉन्फरेंस ये डेपोजिशन देखिये जो आरोप लगाया है सबसे पहले सीजी का रिपॉर्ट वो दो हजार चौदा से है हम दो हजार इकिस में पावर में साथ साल से एड्मिनिस्टेटर जो बीजीबी का पॉइंटेट था वो था जीके राओ उससे पहले कम्यूनिस का था लेकिन आपने दो हजार अठारा में आने के बाद अभी किया है क्योंकि आपको पॉलिटिक्स करना है ठीक है चलो दूसरा आरोप था कि 10 करोड सैंक्शन क किया गिया है काउंसल भावन के लिए और हमने इसको शिलॉंग में शिफ्ट क्यों किया आप अभी अपने चीफ सेकेर्टरी से बात पूछ लीजिए अभी तक एक पैसा नहीं मेरा 10 करोड से यह रुपय मेवार के टाइम में भी आया था यह पैसा अभी भी स्टेट गर्मन में लिया था मेखाले से तो वो जमीन पहले से हमारे पास है हमको लगा और यह पैसा स्टेट गवर्मन नहीं हमें रुपया दिया है यह 10 करोड का रुपया नहीं है स्टेट गवर्मन नहीं हमें रुपया दिया था ट्रांजिट गेस्ट हाउस बनाने के लिए क्योंकि वहा से पूछ लीजिए जो प्रीविएस चीफ से कुमार अलोग जी उन्होंने यह अप्रूवल दिया है राइटिंग में दिया है तो यह ऐसा नहीं है कि हमने कुछ फंड्स किया है लेकिन दया आता है क्योंकि आप पड़ाय लिखाई नहीं करते हैं आपको सिर्फ पॉलिटिक्स करना है कि तीसरा अरोग था किरिंग बार होस्पेटल सबसे पहले मैं एक बात पूलना चाहता हूं जो लास्ट चीफ मिनिस्टर थे बिपलब जी मैं उनको सबसे पहले धन्यवाद बूलना चाहता हूं उन्होंने अपना बड़ापन दिखाया और उन्होंने हमें पैसा दि सवेंबर या फर्स्ट वीक ऑफ डिसेंबर में हमने टेंडरिंग प्रोसेस किया डिजाइनिंग किया और अब यह कागस रेड़ी है टेंडर वग देना पड़ेगा लेकिन हमने बेफजूल में इसको नहीं किया सोच समझ के इसका हॉस्पिटल को अभी 50 से 150 बेड़ के बारे बात करना है तो आपको पहले अगर करॉप्शन कर नहीं है आपको करॉप्शन का आरोप देना है तो कीजिए लेकिन सबसे पहले पैसा तो भेजिए अगर पैसा ही नहीं आएगा तो करॉप्शन करने का मौका कहा मिलेगा जब पैसा ही नहीं आता है तो करॉप्शन 12 के लिए बात करता हूं आपको problem है कि मैं compromise नहीं कर रहा हूं आपको problem है कि मैं कोई understanding नहीं कर रहा हूं कोई मतब की greater tip land के issue से मैं नहीं हट रहा हूं शायद आपको उसका लिए problem है क्योंकि आपको आदत हो गया है कि तीप्रासा लोग election के पहले और election के जीतने से पहले greater तो शायद इसके लिए आपको मुझसे थोड़ा सा एलर्जी है चिड है गुसा है नाराजगी है देखे मैं आपको एक बात बोल रहा हूँ आज का तीपरासा बहुत अच्छा है कि मानदार है लेकिन भेकूफ नहीं है हमारे पास भी सोशल मीडिया है हमारे पास भी अब तरीका है कैसे जानने के लिए कि क्या ठीक है और क्या गलत है और इस बार तीपरासा ने मांड मेकप कर लिया है कि हम इस बार अपने भविशय के लिए अपने नेक्स जैनریशन के लिए अपने survival और existence के लिए ये जो शब्द में इस्तिमाल कर रहा हूँ survival and existence के लिए हम अब थोड़ा सा लेंदेन करके अपना भवश्य को खत्रे में नहीं रखेंगे आपको अगर कुछ करना है तो आप जाके please अपने state government से या national government से जो center में बैठा है उनसे आप demand कीजिए कि आप तिप्रासा को क्या constitutionally समदेधान के अंदर आप तिप्रासा को क्या दे सकते हैं आप वो कीजिए आप अपने government को pressure कीजिए कि हम तिप्रासा लोगों को क्या मिल सकता है आप वो जाकर pressure कीजिए और अगर आपका pressure रहा तो शायद तिप्रासा को कुछ मिल सकता है लेकिन आप हमको pressure देके हमको कमजोर करके आप किसको ताकतवर कर रहा है ये भी आप समझ लीजे आज अगर बुबागरा नहीं होता आज अगर तिप्रा मोथा नहीं होता तो तिप्रासा के पारे कोई पूछता भी नहीं आज जो आपको भी importance मिल रहा है आपके पार्टी में वह इसके लिए है क्योंकि तीप्रा मोथा स्ट्रॉंग है आज आप सवाल करते हैं EDC में MDC क्या कर रहा है EM क्या कर रहा है आज से एक साल पहले कोई सवाल कर रहा कि आपके पास 20 MLS तो है ना, उन्होंने क्या किया, 18 MLS तो थे, उन्होंने क्या किया, क्या MLS का कुछ दायत्य नहीं है अपने क्या सिर्फ राम चंद्र घाट में सिर्फ एम सुहेली है, हमारा प्रशान्तो देवर्मा नहीं है, या गोला घाटी में सिर्फ उमा शंकर है, बिरेंद्र देवर्मा नहीं है, तो आप, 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 भी समझे, शांतिर बाजार में सिर्फ अपना तीप्रम होता है, प्र यह सवाल MLA से भी पूछे ना कि उन्होंने क्या किया है MLA को तो development fund मिलता है हर साल अपने constituency में काम करने के लिए MLA को तो मिलता है आज तक तो MDC को तो नहीं मिला तभी भी हम लोग काम कर रहे हैं आप हमारा तिप्रा मोथा का EM और MDC का movement देख लिजे कंचनपूर में सबरूम में मनू में अंबासा में रहिमा वैली में गुला घाटी में पूरे जगे में हम लोगों के EM और MDC भागमा में किला में अंपी में हम लोग के लोग है लोकल है मेरे कहा है लोकल MLE की चुब बैट गया है ये भी आपको सवाल करना चाहिए और लास्ट में मैं एक बात बोलना चाहता हूँ मैं किसी के खिलाफ नहीं हूँ मेरा दुश्मन ना BGP है मेरा दुश्मन ना कि Congress है ना कि CPMB है मेरा दुश्मन कोई नहीं है लेकिन मेरा दोस्त वही है जो हमारे तीपरासा को कुछ देगा तो अगर आप हमसे नहीं जगर के अपने partő को pressure करे कि और एक बात सुविकार करें कि तीपरासा के संग अन्याई हुआ है और तीपरासा के संग कोई party नहीं तीपरासा के गुनमुक्ति परिशद है, स्टीसेल है, आप अपने ही पार्टी में प्रेशर दालिये कि आप आपका पार्टी तीपरासा को कान्सचुश्नली क्या दे सकता है? प्रेशर डालिये कि तीपरासा के संग अन्याय हुआ है और आप अपना पार्टी उफिशली तीपरासा को क्या देगा मौट पावर बोलने से नहीं होता है मौट पावर का कुछ मतलब नहीं होता है एक बत्त क्या है क्या दे सकते हैं इलेक्शन के पेले जन जाती मोर्चा ने कहा था स्टेट काउंसल आज पिर से बोल दीजे स्टेट काउंसल विद पावर डिफाइन किया है पावर कॉंग्रस बोलता है 244 लिख के दे दीजे बोल के बुलिए सीपेम का शाय कुछ और पॉइंट होगा आप बोलिए आप अपने पार्टी में आप तिप्रसा का व्यू को स्टॉंग कीजिए मैं अपने जगर में अपने लोगों के लिए बात कर रहा हूं और लास्ट बात यहां में ये इंडिया सब का है ना कि कोई धरम का है ना कि कोई जाती का है तुरुप्रा भी सब का है लेकिन मैंने देखा है कि कहीं में मुसलमान को टागेट किया जा रहा है कहीं में क्रिश्चन को टागेट किया जा रहा है कहीं में हिंदू के खिलाफ कि तुम अच्छे हिंदू हो और तुम खराब हिंदू हो कहीं में बुधिस को तुम CPM हो, बच्चा ने कहा नहीं, तुम Congress हो, बच्चा ने कहा नहीं, तुम तिप्रा मौता हो, बच्चा ने कहा नहीं, तुम BGP हो, बच्चा ने कहा नहीं, तो फिर तुम क्या हो, बच्चा ने कहा, मैं कुछ नहीं हो, मैं भूकी हो, आज उसके बारे हमको बात करना है, पाती तो आते जाते रहेगा, अपने लोगों के बारे सोचो, यह मेरा मेसेज है, I love all of you all, I love if you are in, और जिनका भी कश्ट हुआ है, तोरपोर हुआ है, मैं सौरी बोलना चाहता हूँ, हाथ जूर के, मैं आपको सौरी बोलना चाहता हूँ, और जिसने कहा है, death to बुबागरा, जो मेरा बुरा करता है, ठीक है, अगर आपको लगता कि मैं मर जाओं, तो आपको कुछ मिलेगा, तो मार देजी मुझे, मुझे पहले भी बहुत बेज़त किया गिया है, मुझे पॉलिटिक्स करने के लिए, मैं पैसा कमाने के लिए नहीं आया है, मैं, मेरा बहुत करके मेरे उपर थुक के मेरे उपर गाली बग कर आपको ती प्रसा को कुछ मिल सकता है तो कर दीजिए मैं रेडी हूँ मैं सामने हूँ सोचना आपको है कि चाबी आपको किसने लगाया और आपने क्या किया I love all of you all God bless you 10,330 teaches को जस्टिस मिलेगा और मैं सिर्फ अपने दोस्त को जो बीजीपी मैं बोलना चाहता हूँ कि बीजीपी ने आप थोड़ा सा चीफ सेकर्टरी का होमवक अच्छे तरीकी से कीज़े विदाउट होमवक आरोप लगाना गलत बात है God bless you झाम मैं सेकर्दोर जह दोड़ा क्या झारोबा रगाना पाल झाम मैं करता है क्पते है मैं सेद्ड़नों जा किस χाईे आरोप झाल झाल